अनुराग दर्द से कराते हुए खुद से कहता है ये क्या हो गया मेरे हाथ को अनुराग का हाथ पूरी तरह सफेद बढ़ चुका था उसे अपने शरीर में अलगी कमजोरी महसूस होने लग गई थी वो दर्द से कराने लग गया था उसके हाथ पैरों की नसे दिखने लग गई थी अनुराग फिर एक बार दर्द से कराते हुए बोल पड़ता है आह मेरा हाथ अनुराग समझ गया था कि उसकी ये हालत उस हीरे की वज़े से हुई थी उसी के कारण वो इतना कमजोर पड़ गया था कि ठीक से खड़ा तक नहीं हो पा रहा था अनुराग के हाथ पैर कपकपाने लग गये थे अनुराग दर्द से कराते हुए कहता है यक्षनी ने सच कहा था मुझे यहाँ पर नहीं आना चाहे था यह क्या हो गया है मुझको यह मेरे हाथ पैर ऐसे कैसे हो गया है अनुराग उस हरे हीरे को देखते हुए कहता है यह सब इस हीरे की वज़े से हुआ है मुझे इसे नहीं चुना चाहे था ना मैं इसे चूता नहीं मेरे साथ यह सब होता अगले ही पल अनुराग उस हीरे को फेंकने की कोशिश करने लग जाता है पर अनुराग उस हीरे को अपने हाथ से हटाई नहीं पाता है ऐसा लग रहा था जैसे वो हीरा उसके हाथ में चिपक गया हो अनुराग उस हीरे को अपने हाथ से हटाने की कोशिश करते हुए कहता है अनुराग उस हरे हीरे को अपने हाथ से हटाने की कोशिश ही कर रहा था कि तभी एक डरावनी आवाज सुनाई देती है ये तु क्या कर रहा है अनुराग जैसे ही डरावनी आवाज अनुराग को सुनाई देती है, अनुराग एकदम शौक्ट हो जाता है, उसके रॉंक्टे खड़े हो जाते है, उसके समझ नहीं आता कि वो आवाज कहां से आई थी, उसने इतनी जादा डरावनी आवाज आज से पहले कभी नहीं सुनी थी अनुराग अपने आसपास देख कर ये पता करने की कोशिश करी रहा था कि वो आवाज कहां से सुनाई दी है, तभी फिर डरावनी आवाज सुनाई देती है, यहाँ वहाँ क्या देख रहा है अनुराग ज़रा नीचे देख, मैं यहाँ पर हूँ ये आवाज कहीं और से नहीं बलकि हीरे के अंदर से आई थी और ये आवाज ठीक उसी भक्षानर की तरह थी, जिसने यक्षिनी को प्रित्वी लोग पर बुलाया था अनुराग तुरंत हरे हीरे की तरफ देखने लग जाता है, जब उसकी निगाहें हरे हीरे पर टिकती है, तो उसकी आँखे फटी के फटी रह जाती है अनुराग देखता है कि हरे हीरे के अंदर काला खून तेर रहा था और उसी के अंदर दो पीली आँखे नजर आ रहे थी अनुराग को वो पीली आँखे एकदम साफ नजर आ रहे थी वही पीली आँखे उसे घूरे जा रहे थी अनुराग डर से कांपते हुए कहता है कौन हो तुम? हीरे के अंदर से फिर डरावनी भारी आवाज सुनाई देती है तुने मुझे नहीं पैचाना अनुराग मैं हूँ भक्षानर का वो अंश जो बचा रहे गया था खून की वो बूंद जिसे यक्षणी पी नहीं पाई मैं तेरा पूरवज हूँ जैसे अनुराग ये बात सुनता है उसके पैरो तले जमीन खिसक जाती है अनुराग डरते हुए कहता है भक्षानर? हीरे के अंदर से आवाज सुनाई देती है हाँ भक्षानर अनुराग हकलाते हुए अपने हाथ पैरों को देखते हुए कहता है तुमने मेरे खूट के साथ क्या किया है तुम्हे क्या चाहिए मुससे मेरे साथ ऐसा क्यों कर रहे हूँ? भक्षानर की आवाज सुनाई देती है मुझे पना चाहिए अनुराग अनुराग भक्षानर की आवाज सुनकर इतना जादा डर गया था कि कुछ बोल नहीं पा रहा था भक्षानर फिर अनुराग से बोल पड़ता है मुझे तेरा शरीर चाहिए, मुझे तेरे शरीर के अंदर पनाह लेनी है अनुराग तुरंत नामे अपना सेर हिलाते हुए कहता है नहीं, बिल्कुल नहीं, मैं तुझे अपना शरीर बिल्कुल नहीं दूगा भक्षानर गुस्से के साथ कहता है, तू मुझे मना कर रहा है अनुराग अपनी बात पर अडिक रहते हुए कहता है हाँ मैं मना कर रहा हूं तुझे, क्योंकि मैं अच्छे से जानता हूं कि तेरा मकसद क्या है, अपने मकसद को पाने के लिए तू यक्षिनी को सताएगा उसे मार देगा, पर मैं ऐसा कभी नहीं होने दूगा, मैं यक्षिनी से बहुत प्यार करता हूं, मैं कभी उसे कुछ न अनुराग बड़े गुरूर के साथ कहता है। अगर तेरे अंदर इंसानियत बसी है तो मेरे अंदर भी शैतानियत बसी है इंसानों के साथ रहकर तुझे ये तो पता चली गया होगा कि इंसानियत क्या होती है पर शैतानियत क्या होती है वो तुझे नहीं पता होगा आज मैं तेरा उस शैतानियत से सामना कराऊंगा भक्षानर की ये बात सुनकर अनुराग की रुख काम गई थी वो इतना जादा डर गया था कि उसके जुबान लड़ खड़ाने लग गई थी अनुराग डर के साथ कहता है अनुराग फिर से उस हीरे को अपने हाथ से हटाने की कोशिश करने लग जाता है पर वो शायद भूल चुका था कि अब काफी देर हो चुकी थी जिस वक्त वो हीरे के अंदर हीरे से जुड़े हुए किस्से देख रहा था उसी वक्त उसके शरीर का सारा खून उस हीरे के अंदर जाने लग गया था और वहाँ पर जाकर पूरी तरह काला पड़ चुका था भक्षानर के खून की मात्र एक बून ने अनुराग के पूरे खून को अपनी तरह बना लिया था अनुराग हीरे को अपने हाथ से छुड़ाने की कोशिश करी रहा था कि उसी वक्त हीरे के अंदर अनुराग का जो काला खून मौजूद था उसके अंदर तेजी के साथ मूवमेंट होने लग जाता है भक्षानर की पिली आँखे दिखनी बंद हो गई थी देखते हीरे के अंदर से काला खून निकलने लग जाता है और अनुराग की हतेली जिसमें बबूल का काटा गड़ा था, जिससे खून निकल कर हीरे के अंदर गया था, उसी जगह से काला खून वापस से अनुराग के शरीर के अंदर जाने लग जाता है जैसे अनुराग के शरीर के अंदर काले खून की एक बूंद जाती है, अनुराग दर्द से तडपना शुरू कर देता है अनुराग दर्द से कराते हुए कहता है ऐसा मत करो मेरे साथ, जाने दो मुझे, मुझे अपनी तरह मत बनाओ, जाने दो मुझे अनुराग चीकते चिलाते रहता है पर पलट कर कोई भी आवास सुनाई नहीं देती है अनुराग के ही दर्द से तरपने की आवास कमरे के अंदर गुंचती रहती है जिस वक्त हीरे से निकल कर काला खून अनुराग के शरीर के अंदर जा रहा था उसी वक्त अनुराग के हाथ की कलाई पर पहले से जो तीन निशान बने हुए थे वहाँ पर एक और निशान बनने लग गया था और वो निशान था इंफिनिटी का जीवन मरन चक्र का जैसे अनुराग का एक नया जन्म हो रहा हो उसके अंदर की सारी अच्छाईयां मर रही हो और बुराईयां उसके शरीर के अंदर पनाह ले रही हो जैसे ही हीरे से सारा खून अनुराग के शरीर के अंदर चले जाता है अनुराग की कलाई पर चौथा निशान भी बन जाता है उसी के साथ अनुराग एक दर्द भरी कराती हुई आवास के साथ धड़ाम से फर्श पर गिरता है और बेहोश हो जाता है उसके हाथ से हरा हीरा चुट कर उसके बगल में गिर जाता है हीरे के अंदर अब कोई भी खून की बून मौझूद नहीं थी वो हरा हीरा पूरी तरह भक्षानर के अंशते मुक्त हो चुका था चित्रा जो कि ये सब हीरे के अंदर देख रही थी वो खुद से बोल पड़ती है इसका मतलब अनुराग जब पंचिम गाव आया उसके बाद उसके हाथ पर वो चौथा निशान बना यहीं पर आकर वो बदला पर वो पाचपा निशान वोकप बना अनुराग की कलाई पर इतना कहकर चित्रा फिर हीरे के अंदर देखने लग जाती है चित्रा देखती है कि कमरे के अंदर एकदम खामोशी चाही हुई थी अनुराग वहाँ पर बेहोशी पड़ा हुआ था कि तभी एक औरत की आवाज सुनाई देती है लेखक बापू यह आवाज किसी और की नहीं बलकि यक्षनी की थी यक्षनी दर्वाजे पर खड़ी हुई थी अनुराग की तलाश करते करते यक्षनी वहाँ पर आ गई थी घर के अंदर खुसते ही यक्षनी अनुराग को ढोड़ने लग गई थी उसे वक्त उसकी नजर जमीन पर पड़ती है और जब वो वहाँ पर अनुराग को बेहोश पड़ा हुआ देखती है तो डर जाती है यक्षिनी तुरंद भागते हुए अनुराग के पास जाती है वो उसके शरीर के पास बैठते हुए रोते हुए कहती है यह आपको क्या हो गया लेखक बाबू? अपनी आखे खोलिये लेखक बाबू, खोलिये अपनी आखे यक्षिनी अनुराग के पास बैठ कर रोने लग जाती है यक्षिनी रोते हुए फिर बोल पड़ती है आपको कुछ बोल क्यों नहीं रहे लेखक बाबू? ये क्या हो गया है आपको, आपकी हालत ऐसी कैसे हो गई, बताइए मुझे लेखक बाबू कुछ तो बोलिए, यक्षुनी अनुराग के सीने पर अपना सिर रखती है और रोते हुए फिर बोल पड़ती है, आपको कुछ नहीं हो सकता लेखक बाबू, मैं आपको नहीं खो सकत एक आप ही तो है जो मुझे समझ पाए है, जिसने अपना सब कुछ छोड़ कर मुझे अपनाए है, आपका मेरे सिवा इस दुन्या में है ही कौन लेखक बाबू, यक्षुनी अनुराग के सिर पर अपना सिर रखकर लगातार रोने लग जाती है, आसु बहाने लग जाती है वो यक्षुनी जिसे सब डाइन बोलते थे, जो मर्दों के दिल निकालती थी आज उसका दिल अपने प्रेमी के लिए रो रहा था, वो अपने आपको असहाए निर्बल महसूस कर रही थी, सिर्फ और सिर्फ अपने प्रेमी अनुराग के लिए, यक्षुनी अनुराग के स प्रवालत में से उठाने के लिए अभी यक्षनी ने अपना सेर उसके सीने से उठाई ही था कि तभी उसकी नजर अनुराग के हाथ की कलाई पर पड़ती है और जैसे वो अनुराग की कलाई देखती है तो उसके होश उड़ जाते हैं उसे अपनी आखों पर यकीन नहीं होता है यक्षनी नामें अपना सिर हिलाते हुए कहती है नहीं ऐसा नहीं हो सकता यक्षनी देखती है कि अनुराग की कलाई पर चौथा निशान जीवन मरन चक्रका तो बनी गया था पर अब उसके हाथ पर एक और निशान बनने लग गया था आँख के अंदर ट्रैंगल का थी अनुराग की कलाई पर वो निशान अपने आप बनते जा रहे थे जैसे जैसे वो निशान बनते जा रहा था अनुराग के दिल की धरकने बढ़ते जा रहे थी जिसे यक्षनी साफ साफ सुन पा रहे थी यक्षनी उस पांच में निशान को देखते हुए खुद से कहती और जब यक्षणी उस हीरे को अपने हाथ में लेती है तो उसे भी सब कुछ पता चल जाता है कि थोड़ी देर पहले अनुराग के साथ क्या हुआ था अनुराग और भक्षारर के अंश के पीच क्या बाते हुई थी जब यक्षणी हीरे में सब कुछ देख लेती है कि अनुराग के साथ क्या हुआ था तो उसकी आँखों में बस मोटे मोटे आंसू बचते हैं और कुछ नहीं बचता है यक्षणी रोते हुए खुद से कहती है कि आपने क्या कर दिया लेखक बाबू आप यहाँ पर क्यूं आए लेखक बाबू मैंने आपसे मना किया था तो आपने क्यों नहीं मानी मेरी बात इसी वचे से मैं आपको नहीं बता रही थी कि भक्षानिर कौन था क्योंकि मुझे डर था कि अगर मैंने आपको उसके बारे में बता दिया तो आपके अंदर भी कहीं भक्षानिर के गुण जागरत हो जाए इसलिए मैंने आपसे सारी सच्चाई चुपाई थी नहीं बताया था कि आप किसके वन्शज है इतना कहकर यक्षुनी फिर रोने लग जाती है यक्षुनी रोते हुवे फिर खुद से कहती है अब मैं आपको चाह कर भी नहीं बचा सकती लेखक बाबू सब कुछ खत्म हो गया लेखक बाबू सब कुछ खत्म हो गया अब आपको भक्षानर बनने से कोई नहीं रोक सकता, मैं भी नहीं, भक्षानर का अंश आपके अंदर प्रवेश कर चुका है, और अब वो आपको पूरी तरह बदल देगा, अब आप मेरे लेखक बाबु नहीं रहे, भक्षानर बन चुके हैं, वो आपके अंदर की सारी हूँ पोछते हुए कहती है, लेखक बाबु, मैं आपको भक्षानर बनने से तो नहीं रोक सकती, पर आपके अंदर जो भक्षानर है, उसे उसका मकसद हासल करने से ज़रूर रोक सकती हूँ. यक्षनी आक रोश भरी आवाज में कहती है, भक्षानर को ब्रह्महन पराज कर कर यक्षुनी उस हरे हीरे को अपने दोनों हाथ में पकड़ती है और फिर आक रोश भरी आवाज में बोल पड़ती है मैं इस हीरे के चारो तरफ ऐसा रक्षा कवच बनाऊंगी कि भक्षानर तु इस हीरे की शक्ती का प्रयोग करना तो दूर तू इसे चू तक नहीं पाएगा यक्षुनी गुस्से के साथ कहती है तेरी वज़ा से मुझे एक अभी शाप मिला था जिस कारण में एक डायन बन गई अब मैं उसी डायन की शक्ती से इस डायन वंश के हीरे के चारो तरफ डायन वंशी रक्षा कवच बनाऊंगी इतना कहकर यक्षुनी अपने सिर का एक काला बाल तोड़ लेती है यक्षुनी मंत्र पढ़ते हुए कहती है यस याग्या मधुमी यातिसा साथ काल्यम भूतिन याग्याश्च डाकिर्न्यो यक्षिन याग्याश्च खेचरा जैसे यक्षुनी मंत्र पढ़कर खत्म करती है उसके हाथ में जो काला बाल था उसका रंग बदल जाता है वो काला बाल सफेद बाल में बदल जाता है यक्षुनी उस सफेद बाल को हरे हीरे पर लपेटते हुए कहती है यक्षिनी बार बार इस मंत्र का जाप करते जा रही थी और अपना सफेद बाल उस हीरे के चारू तरफ लपेटते जा रही थी तो उधर अनुराग के हाथ पर भी पांचपा निशान बनते जा रहा था उस ट्रेंगल के अंदर भी आंग बननी शुरू हो गए थी जब यक्षिनी हीरे के चारो तरफ डायनवंशी रक्षा कवच बना देती है तो उस हीरे के चारो तरफ एक सफेद जाल बन जाता है साथ ही उसी वक्त अनुराग के हाथ पर पांचपा निशान भी पूरी तरह बन जाता है जैसे अनुराग के हाथ पर पांचवा निशान बनता है वो धीरे से अपनी आँखे खोल देता है अनुराग की आँखे नॉर्मल नहीं थी वो पीले रग में चमकने लग गई थी भक्षानर की आँख की तरह